नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज मैं अनबॉक्सिंग और फर्स्ट इंप्रेशन रिव्यू शो करने जा रहा हूं BUILDSKILL कंपनी की drill machine का। तो चलिए जल्दी से दोस्तों इस बॉक्स को देखते हैं, क्या इसका सामान है, कैसा ये प्रोडक्ट है। तो सबसे पहले बॉक्स की बात करते हैं। बॉक्स के ऊपर दोस्तों हमें इसकी स्पेसिफिकेशन वगैरह कुछ मिल जाती हैं, जैसे कि ये मॉडल नंबर है बी ई डी ग्यारह सौ और दोस्तों इसका एम आर पी जो मेंशन है वो है तेईस सौ निन्यानवे रुपये, जो कि मुझे Flipkart से नौ सौ चालीस रुपये की दोस्तों ये मिली है। और ये दोस्तों टेन एम एम चेकनट के साथ आती है, चेक साइज के साथ आती है। तो चलिए जल्दी से इस बॉक्स को खोलते हैं, देखते हैं क्या क्या इसके अंदर साथ हमको सामान मिलता है। तो सबसे पहले दोस्तों ये कुछ बिट्स हैं, जिसमें से छः जो हैं वो स्मॉल साइज की है, एक है जो बिग साइज की है। तो टोटल सेवन बिट हमको इस पैकेट के अंदर मिल जाती हैं, ठीक है। और दूसरा दोस्तों ये ड्रिल मशीन है, इसको इसको पहले साइड में रखता हूँ और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या सामान है। और दोस्तों ये हमें एक चेक साइज अपना मिल जाता है जो कि टेन एम एम वाला है, जो इस बिट के, जो इस ड्रिल मशीन के साथ में ही आता है। और दोस्तों ये मेटल का है, तो मेटल का होने से ये अच्छी चीज़ है कि इसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाती है, जो काफ़ी लंबे समय तक हमारा साथ देगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से अपने प्रोडक्ट प्रोडक्ट अब वापस से अपने प्रोडक्ट के ऊपर आते हैं, देखते हैं कैसा ये बिल्ड क्वालिटी है, कैसा ये प्रोडक्ट है। तो, तो दोस्तों सबसे पहले इसकी बनावट की अगर हम बात करें, यहाँ पर हमको एयर वेंट दिख रहे हैं, ये देखिए ये वेंटिलेशन के लिए है। यहाँ पर दोस्तों जो ये सारा का सारा प्लास्टिक का है, ये हार्ड प्लास्टिक है और ये पिस्टल साइज में है। ये जो गन का जो होल्डिंग है, ये पिस्टन होल्ड, ये क्या नाम है, पिस्टल होल्डिंग है, ठीक है। और जो यहाँ पर दोस्तों आपको ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है। एक दोस्तों यहाँ पर बटन है, ये कंटिन्यूअस रन का है, ठीक है। और ये सामने का पोर्शन दोस्तों मेटल में है और यहीं पे आपको अपना चेक लगाने के लिए ये मिल जाता है, ठीक है। मैं रफली आपको लगा के दिखा देता हूँ कि कैसा इसका लुक आता है। तो ये देखिए दोस्तों, ये पूरा इसका लुक है। और दोस्तों इसकी जो डायमेंशन है, यहाँ को ये साढ़े आठ इंच है और यहाँ पे सिक्स पॉइंट फाइव इंच है। ये वाला साइज जो सिक्स पॉइंट फाइव है, ये साढ़े आठ इंच है। तो हैंडी है बहुत बहुत ही ज़्यादा। और दोस्तों इसकी जो मोटर है वो साढ़े तीन सौ वाट की है, जो कि नॉर्मल डेली रूटीन के वर्क में आपके लिए काफ़ी है, मतलब साढ़े तीन सौ वाट। और इसमें हैमरिंग एक्शन तो है नहीं कि जो कि हमें ज़्यादा पावर की ज़रूरत पड़े। तो दोस्तों इसके अंदर जो फंक्शन है मेन मेन मैं आपको बता देता हूँ, इसमें वेरिएबल स्पीड नहीं आती है, एक फिक्स स्पीड के साथ ये घूमती है। उन्नीस सौ से छब्बीस सौ आरपीएम इसका रेंज है, ठीक है। और कंटिन्यूस स्पीड का बटन आपको इसमें मिल जाता है और रिवर्स स्पिन भी ये नहीं करती है, तो ये एक ही डायरेक्शन में मूव करती है। तो ये एक बेसिक drill machine है। तो बनावट वाइज देखा जाए तो दोस्तों ये हार्ड प्लास्टिक है, ज़्यादा कहीं अगर गिरी तो ये टूट भी सकती है, मतलब बहुत ज़्यादा सॉलिड नहीं है, पर हाँ अगर आप इसको केयरफुली यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छी ड्यूरेबिलिटी के साथ ये आपको लंबा साथ दे पाएगी। और यहाँ पे तो मेटल पोर्शन मिल ही जाता है आपको, ठीक है। और इसकी जो जो मोटर वाइंडिंग है दोस्तों ये एल्युमिनियम के अंदर आती है, ठीक है।
और दोस्तों ये इसकी कोड है, ये कोड दोस्तों आपको 1.8 मीटर लंबी मिल जाती है, तो करीब पौने दो मीटर की कोड है ये। तो रफली इसको मानिए कि फाइव फुट के आसपास ही है ये, ठीक है। तो और ये टू पिन प्लग है, ठीक है, यहाँ पर 250 वोल्ट लिखा हुआ है। और ये आपका जो एम्पेयर रेटिंग है दोस्तों इसकी 16 एम्पेयर है। तो आपको ये पाँच एम्पेयर वाले में नॉर्मल वाले प्लग में नहीं लगाना है, जो इसके अकॉर्डिंग जो है। पर साढ़े तीन सौ वाट का लोड नॉर्मली फाइव एम्पेयर वाला सॉकेट भी उठा लेता है, पर इन्होंने जो प्लग दिया हुआ है उसमें सिक्सटीन एम्पेयर लिखा हुआ है, ठीक है। I think ये सिक्स एम्पेयर होना चाहिए था, पता नहीं कंपनी की अपना कुछ स्पेसिफिकेशन होंगी। तो दोस्तों यहाँ पर ही आपको बैजिंग मिल जाती है BUILDSKILL की, जो कि बहुत जस्ट एक जस्ट पेस्ट की हुई है, ये ईजिली निकल जाएगी अगर आप देख रहे होंगे तो, ठीक है। तो दोस्तों ओवरऑल ये प्रोडक्ट है और मुझे लगता है कि ना ये मतलब कि BUILDSKILL तो जस्ट टैग लगा के ही बेच रहा है, तो बहुत सारी कंपनियां शायद इसी को अपना मार्क लगा के बेचती होंगी, ठीक है। ये सिंपल एक जेन्युइन एक प्रोडक्ट है और टैगिंग लगाई और बेच दिया, क्योंकि ये ऐसा कुछ स्टैंडर्डाइजेशन इसमें नहीं है कि जो एक कंपनी की पहचान को दर्शाता हो। और यहाँ पे दोस्तों आपको की मिल जाती है। तो यही दोस्तों ओवरऑल ये प्रोडक्ट है और डेली रूटीन के लिए एक हज़ार रुपये से अंदर में, और ये कुछ बिट वगैरह भी फ्री आ रही हैं, बिल्ड क्वालिटी भी ओके है, ठीक है। तो चलिए इसको बिट को थोड़ा सा ट्राई करके देखते हैं अपनी वॉल के अंदर तो कैसा ये काम करती है। तो चलिए दोस्तों, तो दोस्तों मैंने drill machine के अंदर ही अपनी जो बड़ी वाली बिट साथ में आई थी वो मैंने लगा दी है चेकनेट लगा के। तो ये हमारी वाल्व है दोस्तों, ये सिंपल वाल्व है, मतलब कि जो ईंटों वाली होती है, ये कोई इसमें बीम या सीमेंटेड नहीं है, ठीक है। तो इसमें हम ड्रिल करके देखते हैं कितनी एफिशिएंटली और कैसे ये ड्रिल, कैसा ये एक्सपीरियंस हमें देती है। तो चलिए दोस्तों फटाफट इसमें ड्रिल करके देखते हैं। अब दोस्तों इसको हम वुडन के अंदर देखते हैं, इसको ड्रिल को यूज़ करके। ये देखिए ये खिड़की है, तो इसमें एक बार ड्रिल करके देखते हैं कैसा इफेक्ट आता है। ये देखिए दोस्तों, एक्चुअल में क्या है कि जो बिट होती है हमारी, ये वुडन के लिए, सीमेंटेड के लिए थोड़ा अलग डिफरेंट टाइप की होती है। जो इसके साथ आई है मैं जस्ट उसी को यूज़ करके देख रहा हूँ। तो थोड़ा सा प्रेशर लगाना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये ये देखिए, ये यहाँ पर भी होल कर पा रही है और उसने यहाँ पर भी होल किया है। तो दोस्तों जो इसके साथ बिट आई हैं वो पता नहीं कितनी एफिशिएंटली काम करती हैं, क्योंकि ये, ये आप देखिए मैंने जस्ट अभी ट्राई किया है तो काफ़ी राउंड सी आगे से दिख रही है, ठीक है। ये देखिए आप, तो कुल मिला के दोस्तों ये इसका रिव्यू है। मतलब काम तो कर रही है, ये डेली रूटीन के लिए ठीक है, मतलब कि बहुत हैवी शायद आप इससे काम इतना ना ले पाएँ, या आपको एक स्टैंडर्ड बिट जो उस पर्टिकुलर मतलब कि मटेरियल के लिए जो यूज़ होती हैं वही लगा के इसमें आपको काम करना पड़ेगा। जो साथ में आई हैं वो तो नॉर्मली काम कर ही रही हैं। तो डेली रूटीन में दोस्तों आपको ये बहुत अच्छी लगेगी, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, सब कुछ बढ़िया ही है। बस जैसे मैंने आपको बताया कि इसको थोड़ा सा ध्यान से काम करना पड़ेगा कि कहीं गिरेगी तो ये प्लास्टिक पार्ट है पूरा और ये टूट सकता है, इतनी इतना ज़्यादा बढ़िया प्लास्टिक नहीं है ये, ठीक है। तो कुल मिला के दोस्तों ये है मेरा फर्स्ट इंप्रेशन रिव्यू और मैं इसको यूज़ करूँगा और देखूँगा कि आगे ये कैसे काम देती है। आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं इसके बारे में। Thank you.